हे गाइस welcome और welcome back to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ बॉर्डर का एक सुंदर सा डिज़ाइन शेयर करूंगी, जो कि आप अपने ट्राउज़र और स्लीव्स पर बना सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने 2.5 इंच का एक स्क्वायर पीस लिया है और इस तरह से इसे फोल्ड करके ट्रायंगल बना लिया है। इस तरह के छोटे छोटे ट्रायंगल्स बनाकर हम तैयार कर लेंगे। अब मैंने तीन इंच चौड़ी कपड़े की एक पट्टी ली है और इसे फोल्ड करके इसकी किनारी पर मैंने सिलाई लगा ली है। इस पट्टी की लंबाई मैंने तकरीबन 42 इंच रखी है। अब हम इस पट्टी के ऊपर फ्रिल्स बनाएंगे। तो इस तरह से हम यहाँ पर प्लीट्स डालते जाएंगे और इस पट्टी के ऊपर फ्रिल बनाकर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैं तकरीबन एक एक इंच की दूरी पर फ्रिल्स डाल रही हूँ। आप चाहें तो थोड़ी बारीक फ्रिल्स भी डाल सकते हैं। तो इस तरह से मैंने फ्रिल वाली ये पट्टी बनाकर तैयार कर ली है। अब हमें ट्राउज़र के फैब्रिक में से ही एक और पट्टी लेनी है। इसकी चौड़ाई मैंने तीन इंच ली है और लंबाई पंद्रह इंच। इस पट्टी की लंबाई आपको उतनी रखनी है जितना चौड़ा आपको ट्राउज़र का पौंचा या स्लीव्स चाहिए। अब इस तरह से हमें फ्रिल को इस पट्टी की किनारे पर सिल देना है। अब इस पट्टी को हम एक और प्लेन पट्टी के ऊपर उल्टा करके रखेंगे और जो सिलाई हमने फ्रिल को अटैच करते हुए लगाई थी, बिल्कुल उसके ऊपर हम सिल देंगे। अब हमें इसको सीधा करना है और यहाँ पर एक टॉप स्टिच लगाना है इस तरह। अब हमें इस तरह से इसको फोल्ड करना है और इसकी किनारे पर सिलाई लगानी है। अब हम इसको अच्छे से प्रेस भी कर लेंगे। अब हमें इसके ऊपर फैब्रिक के ट्रायंगल्स अटैच करने हैं जो हमने पहले बनाकर तैयार किए थे। ये देखिए, इस तरह से इस पट्टी की किनारे पर मैंने सभी ट्रायंगल्स को एक साथ रखा है और इस तरह से सिलाई लगाकर इनको अच्छे से अटैच कर लिया है इस तरह। अब हमें ट्राउज़र या स्लीव्स के आगे इस पट्टी को उल्टा करके रखना है और सिलाई लगाकर अटैच कर देना है। अब यहाँ से हम एक्स्ट्रा कपड़ा काट देंगे और इस तरह से इसको सीधा करेंगे और यहाँ पर एक टॉप स्टिच लगा देंगे इस तरह। अब हमें इन ट्रायंगल्स की नोक पर अच्छे से सिलाई लगा देनी है सुई की मदद से, ताकि ये बाद में उठे उठे ना रहें। इस तरह बिल्कुल मजबूती से हमें इन ट्रायंगल्स की नोक को सिल देना है। ये देखिए, इस तरह से। अब हमें फ्रिल को इस तरह से फोल्ड करना है, तिरछा फोल्ड करना है और इसकी भी नोक पर हमें सिलाई लगा देनी है इस तरह। सभी फ्रिल्स को हम इसी तरह से तिरछा फोल्ड करेंगे और इसकी नोक पर इस तरह से सिलाई लगा देंगे। ये देखिए, बिल्कुल सफाई से हमें सभी फ्रिल्स को फोल्ड करना है और नोक पर सिलाई लगा लेनी है, बिल्कुल इसी तरह से। तो यहाँ पर ट्रायंगल्स को और फ्रिल्स की नोक को मैंने अच्छे से सिल लिया है और अब हम इसके ऊपर हाफ बीड्स अटैच करेंगे। आप चाहें तो बिना बीड्स के भी ये डिज़ाइन इस तरह से रख सकते हैं, लेकिन मैं ये हाफ बीड्स इसके ऊपर अटैच कर रही हूँ वाइट कलर के। यहाँ पर मैं बीड्स अटैच करने के लिए फैब्रिक ग्लू का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो सिंपल राउंड वाले बीड्स भी सुई से लगा सकते हैं इसके ऊपर। तो इस तरह से मैं सभी हाफ बीड्स को अच्छे से इसके ऊपर अटैच कर लूँगी, जिससे कि ये दिखने में और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। और ये फैब्रिक ग्लू धोने के बाद निकलती भी नहीं है। बस आपको इसे दो दिन तक नहीं छेड़ना है और उसके बाद आप इसे वॉश कर सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरह से डिज़ाइन हमारा ये बनकर तैयार हो गया है। आप इसे अपने Kameez की स्लीव्स या ट्राउज़र के ऊपर बना सकते हैं। तो गाइज़, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लें ताकि आपको मेरे सभी वीडियोस के अपडेट सबसे पहले मिल सकें। तो guys, thank you so much for watching. Bye bye.